हेलो फ्रेंड्स, देखिए झारखंड न्यू रिक्वायरमेंट 2023 की ये न्यू वैकेंसी आई है। गुमला और जामताड़ा ज़िले से ये वैकेंसी निकल के आ रही है। तो देखिए झारखंड न्यू वैकेंसी भर्ती 2023 है ये। फुल डिटेल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में बताया जाएगा। देखिए चालक, चपरासी, आदेशपाल की वैकेंसी है। मेल एंड फीमेल और ऑल झारखंड अप्लाई कर सकते हैं। ये आई तो गुमला और जामताड़ा ज़िले में है, लेकिन आप लोग झारखंड के किसी भी ज़िले में तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। फुल डिटेल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे Telegram group Jharkhand job notification में ज्वाइन नहीं हुए तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें, क्योंकि बहुत सारे जॉब इन्फॉर्मेशन की मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ। तो Telegram group के माध्यम से आप सभी को इन्फॉर्म कर दिया जाता है। देखिए 200 मेंबर हो चुकी है, अब जल्द से जल्द इसे 300 मेंबर की ग्रुप बना बना दें। और देखिए इसमें बहुत सारे प्राइवेट प्राइवेट स्कूलों की शिक्षक की वैकेंसी को डाला गया है अभी जस्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं संत जेवियर स्कूल हजारीबाग की वैकेंसी को भेजा गया है, आप लोग ज्वाइन होकर देख सकते हैं। इसके बाद देखिए डीएवी स्वर्ण रेखा पब्लिक स्कूल रांची की तरफ से ये वैकेंसी आई है टीचर पे। और इसके बाद देख सकते हैं संत माइकल प्ले स्कूल से आई है वैकेंसी। और इसके बाद देखिए होली मेरी इंटरनेशनल स्कूल से आई है। तो यहाँ पे ज्वाइन होकर देख सकते हैं पूरी। देखिए फॉर्मेट भी, एप्लीकेशन का फॉर्मेट नेतरहाट का जो एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पे भेजा गया है, तो आप लोग ज्वाइन होकर सभी सब का बेनिफिट ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है डिटेल नोटिफिकेशन। तो देखिए सबसे पहले व्यवहार न्यायालय गुमला जिले से ये वैकेंसी निकल कर आ रही है। विज्ञापन संख्या एक ऑब्लिक दो हज़ार तेईस। व्यवहार न्यायालय गुमला में रिक्त पदों पर सीधी नियुक्ति हेतु योग्य उम्मीदवार से विहित पत्र में स्व स्वहस्तलिखित आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। देखिए जो वैकेंसी की डिटेल यहाँ पे देख सकते हैं। चालक की पोस्ट पे दो सीटें, देखिए चालक की असमा सॉरी सामान्य कैटेगरी में दो सीट है, एसटी कैटेगरी में चार सीट है, टोटल छः सीट है। इसके बाद देखिए प्यून या फिर आदेशपाल के लिए छः सीट है अनरिजर्व कैटेगरी में और टोटल छः ही सीट है। इसके बाद देखते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सैलरी और क्या योग्यता रहने वाली है। तो दसवीं पास चालक के पोस्ट पे दसवीं पास और साथ ही आपके जो लो लाइट मोटर व्हीकल का जो लाइसेंस धारक होना चाहिए। और भर्ती का तरीका देखिए ड्राइविंग रूल के अनुसार स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाएगा। इसके बाद देखिए प्यून और आदेशपाल में अठारह हज़ार से लेकर पचास हज़ार नौ सौ तक सैलरी दी जाएगी और दसवीं मैट्रिक उत्तीर्ण होनी चाहिए और स्क्रीनिंग टेस्ट साक्षात्कार लिया जाएगा इसमें। इसके बाद देखिए उम्मीदवार भारत का नागरिक होना चाहिए, मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए, नैतिक चरित्र अच्छा हो, किसी आपराधिक आचरण वाले किसी मामले में वांछित या सजा याफ्ता ना हो, विवाहित होने की स्थिति में उनका एक से अधिक जीवित पति या पत्नी नहीं होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं देखिए जो नीचे में फॉर्मेट दिया हुआ है, ये देखिए फॉर्मेट, ये फॉर्मेट आपको अच्छे से साफ साफ नहीं दिख रहा होगा तो इसका जो साफ वाला फॉर्मेट है मैं Telegram group में भेज दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये फॉर्मेट भरने के बाद दोनों को अलग अलग पेज में निकालिएगा। फॉर्म भर, देखिए इस फॉर्म में बहुत सारा चीज़ आप आपको नहीं भरना है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है कार्यालय द्वारा भरा जाएगा, तो इसको छोड़ दीजिएगा। ये सब चार आपको लिख, आपको अपने से यहाँ तक सॉरी तीन नंबर तक लिखना है। और इसके बाद देखिए ये चार और पाँच फिर छोड़ देना है आपको। इसके बाद यहाँ पे आपको दिनांक लिख देना है। और इसके बाद देखिए इस सबको भरने के बाद, सारे फॉर्मेट को भरने के बाद जितने भी डॉक्यूमेंट अटैच, मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट चाहिए इसमें उसको अटैच कर देना है। यहाँ पे देखिए अपनी उम्र, शैक्षणिक तथा वांछित योग्यता से संबंधित प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित प्रति एवं आरक्षित वर्ग के आवेदक आरक्षण से संबंधित प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित यानी सेल्फ अटेस्टेड प्रति आवेदन के साथ स्वतः संलग्न करेंगे। अब देखिए किस एड्रेस पे भेजना है। और देखिए इसमें एक और भी खाली लिफाफा, जो लिफाफे के अंदर एक खाली लिफाफा भी होना चाहिए, पच्चीस सेंटीमीटर इंटू ग्यारह सेंटीमीटर का प्रवेश पत्र निर्गत करने हेतु, जिस पर चालीस रुपये का डाक का टिकट सटा हुआ होना चाहिए। और देखिए इसमें तीन फोटो देना होगा आप सभी को, एक एक तो फॉर्म में आपको साटना होगा, एक जो यहाँ पे प्रवेश पत्र दिया है उसमें, और तीसरा अतिरिक्त होगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पे स्पीड पोस्ट से भेज देना। देखिए उम्मीदवार अपना स्वहस्त लिखित आवेदन पत्र एवं प्रवेश पत्र देवनागरी लिपि में प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश गुमला को संबोधित करते हुए विहित प्रारूप में अधो हस्ताक्षरी के कार्यालय में दिनांक बीस दो दो हज़ार तेईस यानी कि बीस फरवरी दो हज़ार तेईस लास्ट डेट है के अंदर तक स्वयं या निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट के द्वारा आप लोग भेज सकते हैं। उसमें जो आप अपना एड्रेस भरेंगे, आवेदक आवेदक का प्रवेश पत्र जिसमें परीक्षा या साक्षात्कार का सीन एवं अंक तिथि, मतलब उसका एड्रेस और तिथि अंकित होगी, उनके दर्शाए गए पते द्वारा भेजा जाएगा। इसके बाद देखिए लिफाफे के ऊपर विज्ञापन संख्या, आवेदित पद का नाम एवं श्रेणी बड़े बड़े एवं साफ अक्षरों में लिखा जाना आवश्यक है। तो ये सब आपको जितने भी बोला गया है फ्रेंड। अब इसको देखिए आवेदन को या तो निबंधित डाक के माध्यम से या फिर हाथों हाथ भी दे सकते हैं या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से प्रभारी न्यायाधीश व्यवहार न्यायालय गुमला में भेज सकते हैं। पिन कोड आप लोग सर्च कर लीजिएगा एक बार। और ये वैकेंसी देखिए फ्रेंड व्यवहार न्यायालय जामताड़ा झारखंड की तरफ से आई विज्ञापन संख्या एक ऑब्लिक दो हज़ार तेईस। तो देखिए इसमें इसमें अनुसेवक या सामान्य आदेशपाल की मतलब सीटें आई है। देखिए तीन सीट जनरल के लिए है और दो सीट एसटी कैटेगरी के लिए, टोटल पाँच सीट है। और चालक यानी कि ड्राइवर की सीट एक सीट की वैकेंसी निकाली गई है। और इसमें देखिए सारा चीज़ सेम ही रहेगा, लेकिन बस इसमें देखिए एड्रेस जो है कहाँ पे आपको भेजना है तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एड्रेस लिखा हुआ है आपके सामने। तो इस ये एड्रेस पे आपको सेंड कर देना है, जितने भी मतलब जो भी डिटेल बताए गए कैसे कैसे भरना है, कैसे भेजना है।
तो वही सब करके आपको भेज देना है इस एड्रेस पे। देखिए फॉर्मेट का यहाँ पे दिया हुआ है साफ साफ। तो, तो आई होप पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी आप सभी को। फिर भी डाउट रही है कोई तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर Telegram group Jharkhand job notification में ज्वाइन होकर पूछ सकते हैं। Thank you for watching the video.